नमस्कार, मैं ज्योत्सना स्वागत करती हूँ आप सभी का दोस्तों आपके अपने चैनल Bindaas Planting में। दोस्तों आज मैं फिर से हाजिर हूँ आपके लिए बेहद ही खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट लेकर, और इसको ADENIUM बोलते हैं दोस्तों, जिसको डेजर्ट रोज़ के नाम से भी जानते हैं। और इसका बहुत खूबसूरत फ्लावरिंग होता है, शेडेड भी होता है, सिंगल पेटल में भी, डबल कल पेटल में भी और मल्टी पेटल में भी होता है फ्रेंड्स। बहुत सारे इसके कलर अवेलेबल आपको मिलेंगे नर्सरी पे, और ये ग्राफ्टेड भी होता है और ऐसे भी नॉर्मल भी होता है। तो आज मैं इस ब्यूटीफुल ADENIUM के को किस तरह सीड के थ्रू आप ग्रो कर सकते हैं अपने घरों में ही, उसके बारे में बात करूंगी फ्रेंड्स। लेकिन उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि यदि हमारा वीडियो आप पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और जो बेल वाली बटन होती है फ्रेंड्स उसको ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, ये आपको दिख रहा है, ये साफ का घोल है दोस्तों, और इसी घोल में मैंने ADENIUM के सीड डाल रखे हैं और इसको ओवरनाइट भिगो रखा है मैंने। और अभी मैं दिखाऊंगी, ये पूरी तरह फूल गया है। और ये वही सारे seeds हैं फ्रेंड्स जिसको मैंने निकाल के दिखाया था पिछले वीडियो में, तो आप देख सकते हैं। मैं लिंक डाल दूंगी कि किस तरह ADENIUM को निकालें और सीड सेपरेट करें। तो ये देखिए मैं धीरे-धीरे इसको छान रही हूँ और सीड और ये घोल अलग कर रही हूँ। इस तरह आपको अलग कर लेना है। और ये देखिए फ्रेंड्स, और इस तरह साफ फंगिसाइड में या जो भी आपके पास अवेलेबल हो उसमें भिगा के इसको आप जर्मिनेट करेंगे, उगाएंगे तो बहुत अच्छे से उग जाएगा और किसी भी तरह का फंगल अटैक नहीं होगा। इसीलिए मैं इसमें साफ फंगिसाइड में घोल में इसको डुबा के ओवरनाइट रखी हूँ। और इस तरह फुला के लगाने से फ्रेंड्स बहुत जल्दी जर्मिनेट हो जाता है। ऐसे आप ड्राई भी डाल सकते हैं, आ, साफ फंगिसाइड में ऐसे रब करके सिंपली आप स्प्रिंकल कर सकते हैं गमले में, लेकिन इस तरह फुला के डालने से जो जर्मिनेशन होता है वो बहुत जल्दी हो जाता है, बहुत जल्दी आपका सीडलिंग उग जाएगा, जम जाएगा। नेक्स्ट हम बात करेंगे फ्रेंड्स पॉटिंग मीडिया की, कि मैंने पॉटिंग मिक्स में क्या-क्या लिया है। तो मैंने पॉटिंग मिक्स में कुछ भी ज़्यादा नहीं मिलाया है, आप देख पा रहे हैं ये आपको ब्लू कलर का दिख रहा होगा हल्का हल्का, तो ये नॉर्मल आपका साफ फंगिसाइड है। और ये मैंने लिया है कोकोपीट, और कोकोपीट को भी आपको छान लेना है। आपकी तरफ यदि फाइन मिलता है तो बहुत अच्छी बात है, हमारे तरफ तो रेसे रेसे थोड़े ज़्यादा मिलते हैं, तो उसको मैंने छान लिए हैं। और छानने के बाद इस तरह मेरे को फाइन एकदम से मिल गया है, जिसमें किसी भी तरह का लम्स या ऐसे रेसे रेसे नहीं है। तो बस सिंपली आपको कोकोपीट इस तरह और साफ फंगिसाइड मिला के हल्का सा एक चम्मच के अंदाज से और आपको गमले में फिल कर लेना है। और दूसरा पॉटिंग मिक्स मैंने लिया है दोस्तों, इस तरह सिंपल जो नॉर्मल हम सब लगाते हैं किसी भी प्लांट के लिए, जो काफ़ी हेल्दी ग्रोथ करता है। तो इसमें सिंपली मैंने लिया है गार्डन सॉइल एक पार्ट, और एक पार्ट लिया है नॉर्मल वर्मिंग कंपोस्ट, और एक पार्ट लिया है मैंने सैंड जो कंस्ट्रक्शन में यूज होता है, और एक पार्ट मैंने लिया है लीफ मोड, और एक पार्ट मात्रा में मैंने लिया है कोकोपीट। तो इस तरह सब मिला के और साथ में मैंने नीम खली इसमें मिलाया है दो चम्मच, और ये प्लांटर मेरा आठ इंच का है। तो इस तरह मैंने मिला लिया है और इसके साथ ही मैंने ये फंगिसाइड का जो पाउडर है उसको भी इस तरह मिला लिया है अपने पॉटिंग मिक्स में। तो इस तरह दूसरा मैंने सॉइल मीडिया बनाया है। तो आप अपने अकॉर्डिंग जो भी आपके पास अवेलेबल है वो बना सकते हैं। बस ध्यान आपको ये रखना है कि एकदम पॉटिंग मीडिया एकदम हल्का हो, और ताकि जो भी ये मेरा बहुत स्मॉल साइज का जो सीड है इसमें डालें तो इस पर चोकअप ना पकड़े और आराम से जो भी हम पानी डालें आराम से ड्रेन आउट हो जाए और किसी भी तरह इसमें सड़न पैदा ना करे, क्योंकि पानी अगर इसमें रुकेगा फ्रेंड्स तो ये आपके सीड एकदम से गल जाएँगे और ख़त्म हो जाएँगे, जर्मिनेशन नहीं होंगे। इसीलिए इस तरह आपको पॉटिंग मिक्स लेना ज़रूरी है। और बात करते हैं दोस्तों गमले की, तो गमले में मिट्टी का गमला सबसे बेस्ट होता है फ्रेंड्स। यदि आपके पास नहीं है तो आप नॉर्मल कोई भी पॉट ले सकते हैं, लेकिन मेरा सजेशन यही रहेगा फ्रेंड्स कि आप मिट्टी का पॉट का सिलेक्शन करें। तो इस तरह मैं सॉइल मीडिया भर दे रही हूँ और बस आपको कुछ नहीं करना है, इसको इक्वली इसको थपथपा लेना है हल्की हल्की हाथों से, और जो आपने सीड लिया है इसको आपको धीरे धीरे आपको लगाना है, क्योंकि हाथ में चिपके नहीं फ्रेंड्स ये, क्योंकि ये गीला है तो आपको ध्यान देना है कि आराम से इसको लगाना है और एक एक इंच की दूरी पे डाल देना है। तो मैं पूरे सीड को डाल लेती हूँ फ्रेंड्स, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने सारे सीड्स को, सारे बीज को मैंने इस तरह डाल दिए हैं। आपको भी इस तरह डाल देना है। अब बारी है इसको कवर करने की। दूसरे गमले में भी मैंने सारे सीड को इस तरह डाल दिए हैं और इस तरह आपको भी फैला देना है और उसके बाद ढकना है इसको सेम पॉटिंग मिक्स से, लेकिन ध्यान रखना है एकदम हल्का सा आपको इस तरह लेयर लगाना है, एकदम हल्का सा वन एम एम या टू एम एम अंदाज से इस तरह आपको ढकना है। ऐसा नहीं करना है कि पूरा मतलब एक इंच हाफ इंच इस तरह मतलब पूरा भर नहीं देना है, बस हल्का सा ये कवर हो जाए सीड्स, बस इतना ही आपको सॉइल मीडिया ऊपर से डालना है। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इस तरह ढक दिए हैं। अब मेरा कोई भी सीड दिख नहीं रहा है।
और दूसरे पॉटिंग मीडिया जो मैंने लिया था, उस पर भी मैं कवर करने के लिए सेम ये कोकोपीट वाली सॉइल मीडिया मैं लूँगी और इसको धीरे धीरे मैं कवर कर लूँगी इस तरह। इस तरह सीड को कवर करने के बाद जो नेक्स्ट काम करना है फ्रेंड्स, वो है इसकी वाटरिंग। वाटरिंग में आपको हल्का हल्का स्प्रिंकल करना है इस तरह से कि ये पूरा जो सॉइल मीडिया है नम हो जाए। इस तरह पूरी तरह आपको भिंगा लेना है, पर इतना ज़्यादा पानी नहीं डालना है कि पूरा एकदम सौगी हो जाए। बस हल्का सा मॉइस्चर को बनाए रखना है। इस तरह आपको पानी का ख्याल रखना है। ज़रा सा भी इसको ड्राई नहीं होने देना है फ्रेंड्स, आपको ध्यान देना है, चेक करते रहना है कि मेरा पॉटिंग मिक्स जो भी है वो ड्राई ना होना, होने पाए, बस मॉइस्ट रहे। तो इस तरह आपको अभी स्प्रिंकल कर देना है। और बात कर लेते हैं दोस्तों लोकेशन की। तो लोकेशन अभी आप कंप्लीट शेड में रखिएगा, लेकिन अंधेरे में नहीं रखना है, वहाँ पे रखना है जहाँ ब्राइट सनलाइट आती हो। तो इस बात का खास ख्याल रखें कि इसको सनलाइट डायरेक्ट नहीं दे। तो अब पानी और सनलाइट की बात हो गई दोस्तों। अब बात करते हैं कि अभी रेनी सीजन है, तो रेनी सीजन में आपको इस तरह बाहर में नहीं छोड़ देना है। एक इसको साइड वैसे जगह रखना है जहाँ की ये पूरे दिन की बारिश इसको न मिले। हल्की फुल्की यदि बारिश की फुहार इसको मिल जाती है तो कोई परेशानी की बात नहीं है दोस्तों, लेकिन लगातार यदि पानी इस पर पड़ता रहेगा तो आपका सीड पूरी तरह से गल जाएगा और जर्मिनेशन नहीं होगा। तो आज के लिए बस इतनी ही जानकारी थी। फिर हम दोबारा मिलेंगे आपसे इसके अपडेट के साथ, तो इंतज़ार करते रहिए फ्रेंड्स। तो दोस्तों आज फिर से हाजिर हैं आपके लिए अपने ADENIUM सीड का अपडेट लेकर। जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये मेरे सीड का जर्मिनेशन है। ये आज पूरे सात दिन हो गए हैं और कितने अच्छे से ये ग्रो कर रहा है फ्रेंड्स। ये देख रहे हैं दो पत्ते निकल गए हैं और बाकी भी छोटे-छोटे आप इधर देख पा रहे हो, यहाँ एक ये है, इधर है, इधर अभी छोटे-छोटे अंकुरित हो रहे हैं, जर्मिनेट हो रहे हैं। और कुछ हमारे सीड गिलहरियों ने काफ़ी डैमेज कर दिया है। इस तरह देखिए गुड़ाई करके पूरा निकाल के इस तरह छिलका निकाल के खा लिया है। और दूसरे गमले में भी ये देखिए फ्रेंड्स, ये मेरे कुछ सीड जर्मिनेट हो गए हैं बहुत अच्छे तरीके से और कुछ इधर हो रहे हैं, आप छोटे-छोटे देख पा रहे हो, शायद मेरे कैमरे से उतना क्लियर ना दिख पाए, बट ये आप देख रहे हैं थोड़े-थोड़े वाइटिश ग्रीनिश टाइप का ये जो है ये अभी और अंकुरित हो रहे हैं, जर्मिनेट हो रहे हैं। और कुछ सारे जैसा मैंने पहले बताया गिलहरी ने इसमें भी डैमेज बहुत सारा मेरा सीड को कर दिया है। तो आप हमारी तरह गलती बिल्कुल ना करें। अगर आपकी तरफ भी गिलहरी का प्रकोप है तो आप इसको किसी भी चीज़ से ढक के रखिए, बट ये एक बात का ख्याल रखिएगा कि उसमें एरेशन होते रहना चाहिए। कंप्लीट इसको एयर पैक नहीं कर देना है, या पॉली बैग से ढक के रखिए या किसी भी ढक्कन से ढक के रखिए, ताकि दूसरे कुछ जो हैं वो चूहे हो या गिलहरियाँ हो, इस तरह गुड़ाई करके इसके सीड ना खा सके। तो इस बात का खास ख्याल रखिएगा फ्रेंड्स। तो आपका सारा का सारा सीड जर्मिनेट बहुत अच्छे तरीक़ा से हो जाएगा। और इसमें बहुत ज़्यादा इसमें नहीं कुछ करना है ख्याल, जैसा कि मैंने शुरू में ही बताया किस तरह इसको लगाना है, तो आप इस तरह लगा सकते हैं और एक से कई सारे आप सीडलिंग इस तरह तैयार कर सकते हैं अपने ही घर में सीड पॉट जो निकलता है उससे। तो ये देखिए बहुत अच्छे से ग्रो हो रहा है दोस्तों, और अभी मैं इसको छोड़ दूंगी। अब अगले जो स्प्रिंग सीजन आएगा उस समय इसका रिपोर्टिंग मैं करूंगी। अभी इसी में मैं ग्रो होने दूंगी क्योंकि अभी बहुत छोटा है और ठंडी में आप सभी जानते हैं कि इसका डोरमेंसी पीरियड होता है, तो ठंडी में एज it रहने दूंगी। स्प्रिंग सीजन जब शुरू हो जाएगा फरवरी में, तब मैं इसका रिपोर्ट दूसरे छोटे से कंटेनर में मैं इसका करूंगी, तो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगी आने वाले वीडियो में। तो आप ख्याल रखिएगा कि हमारा वीडियो जब भी आए तो देखना बिल्कुल मत भूलिएगा फ्रेंड्स। तो आज के लिए इतनी ही जानकारी थी, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए प्लांट के साथ, कुछ नई जानकारी के साथ। तब तक हमारा वीडियो आप यूं ही देखते रहिए और आप भी इस तरह ADENIUM का सीड लगाइए, बहुत इजी टू ग्रो है फ्रेंड्स। तो फिर मिलते हैं, नमस्कार।